तो दोस्तों आज के ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हेल्फुल होने बाला है जो लोग अपने कार ओडियो सिस्टम, स्टीरियो सिस्टम, मीडिया प्लेयर को अपने घर पे यूज करना चाहते हैं सबसे बड़ी जो प्राब्लम आती है वो है कनेक्शन की, किस तरीके से आप कार ओडियो सिस्टम को अपने घर पे कनेक्ट कर सकते हैं, क्या क्या प्रोसेस होते हैं कनेक्शन के, इस वीडियो में सबसे सिंपल वे बताऊंगा, जिसको आसानी से आप यूज करके, किसी भी ओड आने वाले वीडियो के लिए, चली वीडियो के स्टार्ट करते हैं, और सारा कच आपको दिखा देता हूँ, लेड्स गो तो सारा कुछ कुछ चनेक्शन और सेट अप करके दिखाने के लिए मैं यूज करने वाला अपना सोनी का ओडियो प्लेएर स्टीरियो सिस्टम और य इस केबल के जरीए जोड के और इलेक्टिसिटी देखे दूसरा कनेक्टर कुछ इस तरह के का है इससे भी ओपन करके दिखा देता हूं तो ये वाला कनेक्टर आपने अल्रेडी बहुत जगा पर देखा होगा यूज करते हूं ये भी काफी ज्यादे यूजफुल होने वाला तो फर्स सब्सक्राइब करें के अपने वाइरिंग हारने सौकेट को यहाँ पर इस पोर्ट में अब सबसे बेंची यहाँ पर कनेक्शन कैसे करना है कौँसा वायर यहाँ पर कनेक्शन के लिए यूज होगा तो दोस्तों आप सभी के पास जो आउडियो प्लेयर है उसका अगर आपकी पास है तो वहां से आपको help मिल सकती है यहां पर सारा कुछ image के साथ mention है और full detail में आपको चीज़े यहां पर मिल जाएंगी कि कौन से wire को कहां पर connect करना है कौन सा wire आपका plus and minus point बनेगा और वैसे भी already आपने YouTube पे बहुत सारे videos देखे होंगे तो wire yellow and red को हम plus बनाते हैं और जो black वाला wire है वो होगा हमारा minus याने के negative तो यहां पर plus and minus दोनों ही हमें मिल गए हैं next अभी इन wire को cut करके फटा भटा हम जोड लेते हैं तो yellow and red एक साथ यहां पर जुड जाएंगे और बना देंगे हमारा positive point यह बनके हमारा positive point अभी negative के लिए हम black wire को भी cut करेंगे तो यह देखिए positive और negative हमारे पास अभी है next अभी इस DC socket में हम connect कर देंगे इन दोनों ही wire को DC socket पर देख सकते हैं plus and minus mention है उसे इसाब से आप लगा कि screw कर दो tight तो यहां पर power socket तो connect हो गया है wire अच्छे तरीके से यहां पर लग गया है now सबसे main part आप इसको power किस चीज़ से कहां से देंगे अगर आपके घर पे 12 volt की बैटरी है तो आसानी साब इसे direct connect कर सकते हैं पर ज्यादे तर लोगों के पास बैटरी नहीं होगी पर आप सभी के घर में कोई न कोई DC adapter अड़ेडी पढ़ा होगा दूसरे device का जैसे कि यहां पे है मेरे पास यह जो adapter है मेरे Bluetooth speaker का है और इसकी output जो 15 volt है यह ज्यादा हो जा रहा है नेक्स लास adapter जो मेरे पास अभी है यह है CCTV camera का और यह भी similar DC connector के साथ है रेटिंग इसकी आपको दिखाऊ तो इसका जो output है वो है 12 volt 1A तो यहां पर यह जो adapter है मेरे लिए काम आएगा उससे पहले आपको बता दो अगर इंडे से कोई भी adapter जाओ एमाजोन पर जाओ और सर्च करो DC adapter 12 volt यहां पर ठेर सारे आपको option मिल जाएंगे adapter के जो आपके price के range के हिसाब से सही rate में आपको मिलता है वो आप देख सकते हैं purchase कर सकते हैं एक चीज़ और आपको दिखा दो कुछ इस तरीके का भी SMPS आता है AC to DC convert करने का और इनका price आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से 700 से 1000 रुपे के बीच में आता है पर इससे connect करने में दिक्कत यह है कि wire आपका open रहता है और इसको carefully आपको जहां भी आप रख रहे हैं connection कर रहे हैं उस पे ध्यान रखना होता है वरना current shock लग सकता है तो इसको लेने की बज़ाए आप adapter ले सकते हैं या फिर इसको ना लेके उसी price range में आप PC का SMPS ले सकते हैं इससे भी आप अपने car के stereo system को चला सकते हैं और SMPS आपको उसी rate में लगबग बिल जाएगा अभी देखिए rate 900 रुपय है पर इसको मैंने 7500 रुपय का purchase किया था यह है आपके सामने अब इसमें फाइ cooling system अच्छा मिलता है और pure 12 volt DC output मिलता है उस वाले SMPS से clean और input range भी इसमें काफी अच्छा मिलता है इसके अलावा इसको लेने का एक फाइदा यह है future में कोई PC बिल्ड कर रहे हो छोटा मोटा तो उसमें भी इसको आप यूज कर सकते हो तो यह वाला SMPS लेना ज्यादा आने वाला हूं तो connect कर देते हैं अपने इस वाले adapter को और दूसरे चोर को हम direct connect कर सकते हैं इस वाले पोर्ट में यह देखिए connect करते ही device हमारी on हो गई है easily output बहुत ज़्यादा कम था इस adapter का मुझे लगनी रहा था कि इससे on हो जाएगा पर यह देखिए बिल्कुल परफेक्टली यहां पर सारी कुछ चीज़ें काम कर रही है थमसब यह देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि music ले होती है या फिर adapter यह music को start करते ही हो जाता है यह देखे सारे कुछ function buttons बिल्कुल work करने हैं तो audio test करने से पहले हैं आपको बता दू कौन-कौन से wire यहां पर speaker connection के लिए हैं तो यह हमारे speaker का front left audio output और उसके बाद जो grey and grey with black है वो है हमारा front right audio output तो इन्हीं दुनों में सबसे पहले हम connection करके testing करेंगे कट करके फटा फट इसको ready करते हैं connect करने के लिए ना इन सारे wires को एक जगा बिल्कुल clean तरीके से connect करने के लिए एक बड़ा ही कमाल का tool जो मैं यूज करने वाला हूँ वो है आपके सामने quick connection terminal adapter इसका यूज करके हम सारे wires को connect करेंगे कैसे करना है बस आप देखते रहों इसमें देखिए कई सारे orange color के ये trigger से बने हैं इसको उपर उठा के इसके अंदर holes बने होते हैं wire को insert करने के लिए wire को इस तरीके से अंदर करके जब हम trigger को नीचे कर देते हैं wire यहाँ पे वो जाता है लॉक तो इस side से मैंने सारे कुछ input दे दिया है speaker connection का और उसके other side से अभी मैं speaker के wires को कर दूँगा connect और trigger को नीचे करके कर दूँगा lock तो यहाँ पर देख सकते हैं wiring कितने easy तरीके से perfectly यहाँ पर हो गई है इस adapter के जरिये तो चलिए अभी फटा फट टेस्ट कर लेते हैं कि यह काम कर रहा है या नहीं और यह देख अभी FM on है और sound कितना ज्यादा loud होता जा रहा मतलब कि सारे कुछ connection बिल्कुल सहीं है और साज चीज़ें अच्छे से work कर रहें है लेक्स स्टप में सारे कुछ wiring में फिर से करने वाला हो जिसे की setup और connection बिल्कुल clean लगे और दूसरे वाले DC port का इस्तमाल करके अपकी हम करेंगे connection और एक-एक सारे कुछ wire मैं connect कर दूँगा इस socket में तो सारे कुछ speaker wires यहाँ पर left right channel के connect हो कि अभी हम व्यूच करने वाले हैं female DC connector जो कि यहां पर direct हो जाएगा connect प्लस और माइनस पर्फेक्टली और बस ट्रिगर को कर देना है down connection हो गया है पूरा और यह दिखिए अभी यह ready है तो सारे कुछ wire यहाँ पर पर्फेक्टली अच्छे तरीके से जिसको जहाँ पर होना चाहिए वो बिल्कुल मैंने set कर दिया है clean and smooth wiring और चाहों तो इस wiring को और ज़्यादे smooth बनाने के लिए यहाँ पर एक टाई भी use कर सकता हूँ हम सब इस वाले DC jack की अभी जोड़त नहीं पड़ेगी फिलाल चलिए फटाफट करते हैं इसे connect फिर से और टेस्ट कर लेते हैं यह देखिए फिर से device हो गई है on सारे कुछ connection बिल्कुल परफेक्ट हुए हैं तो जैसे कि आपने देखा किसी भी car studio system को DC adapter के जरिये कितने आसानी से clean तरीके से आप connection करके यूज कर सकते हैं और music को enjoy कर सकते हैं अभी आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा sound test car speaker system के साथ यह वाला हो गया हमारा front left और यह वाला हो गया हमारा front right यह जो कार का speaker system आप देखरो इसका complete unboxing रिखी टेस्ट वीडियो मैंने अपने चैनल पर बनाएं इंट्रेस्टेड हो जाके देखो वीडियो की description box में लिंक पिल लिया गया या फिर आई बटन पर क्लिकर के देख सकते हैं जाजा कि मैं जो अडाफ्टर कर रहा हुआ है उसका आउट्पूट बहुंचा रहा है फिर भी मैं speaker को काफी high volume तक ले जा पारा तो बहुत ज़्यादा आपको high voltage की जोड़ नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा loud volume पे indoor भै इसे use नहीं करना वाला तो इतना enough है तो दोस्तों यहाँ पे होता है वीडियो complete और जैसे कि अपने वीडियो में देखा कितने easy तरीके से आप अपने किसी भी car, stereo system, audio system को अपने घर पे connection करके use कर सकते हैं amplifier की तरह और आसानी से music enjoy कर सकते हैं high quality में जरूर वीडियो आपको पसंद रहा होगा वीडियो से आपकी help हुई होगी अगर हां तो वीडियो को जादा से जादा like करना, share करना और चैनल को भी subscribe कर लेना इसे ही कमाल के वीडियो के लिए इसके अलावा कोई भी question है, कुछ भी पुछना है, comment section free है मुझसे Instagram पे बात करना चाते है, chat करना चाते है, कुछ भी पुछना है तो इधर ID सो और है, जाके follow कर लेना, मैं reply करूँगा, message करोगे तो तो बस यह था सार कुछ आपको दिखाना बताना, चलता हूँ, फिर मिलूँगा किसी दिन किसी और वीडियो में तब तक के लिए आपको रखना मना ख्याब, see you again, bye